मूवी वान केवल उसका कान ठीक वही है जहां होना चाहिए इस अजीबता के बावजूद वह आदमी शांत रहता है अपनी घड़ी देख कर उसे एहसास होता है कि उसकी ट्रेन आने में थोड़ी देर है तो वह अपने सिर पर काम करने लगे और कटे हुए हिस्सों को इधर उधर करने लगे इस अजीब नजारे ने लोगों का ध्यान खींचना शुरू कर दिया पहले अपने काम में व्यस्त सफाई कर्मी रुखता है और आदमी को अविश्वास में घूरता है इसी तरह अन्य यात्री तब हत्प्रब रह जाते हैं जब वे उसे रुबिक क्यूब सिर के साथ देखते हैं इस बीच कई संयोजनों को आजमाने के बावजूद आदमी अपने चेहरे को सामाने तरीके से नहीं सजा पा रहा है वह वहाँ उलजन में बैठा है और अपने हाइड्रेशन ड्रिंक से एक घूंट लेने का फैसला करता है ताजगी भरी स्वाद से तरो ताजा होकर वह फिर से अपना चेहरा बदलने लगता है संतुष्ट होकर वह अपने कानों में इयरफोन लगाता है और शांती पूर्वक एक गाने पर थे रखता है दूसरी फिल्म का आरंब लंदन में एक धूप वाले दोपहर से होता है जब व्यवसाई डायो अपनी छोटी बेटी लॉरा के साथ सड़क पर चल रहा होता है लंच ब्रेक होने के बावजूद वह लगातार अपने फोन पर व्यस्त रहता है अपने काम से कॉल लेता रहता है ठककर लारा उसका ध्यान आकरशित करने के लिए उससे दूर चली जाती है जैसे ही उसने उम्मीद की थी दायों हो तुरंत कॉल समाप्त करता है और उसके पास आ जाता है लारा फिर मजाक में उससे नाचने के लिए कहती है वह उसे कदम दिखाती है और वे दोनों कुछ नाचते हैं। उनकी बातचीत से पता चलता है कि लॉरा का उसी दिन बाद में अपने स्कूल में उसका पहला स्टेज परफॉर्मेंस है। लेकिन नायो इसमें शामिल नहीं हो पाएगा क्योंकि उसकी कई व्यापारिक बैठके हैं। जैसे ही पिता और बेटी एक क्रॉसिंग के पास पहुंचते हैं, अचानक एक साइकिल उनके पास से खतरनाक तरीके से गुजरती है। अगर वे कुछ इंच आगे होते तो एक गंभीर दुरघटना हो सकती थी। इससे दायोह भावनात्मक रूप से जगजोर जाता है और उसे याद आ जाता है कि वह अपनी छोटी बेटी को कितना महत्व देता है। तो वह अपने सहयोगी को फोन करता है और उसकी डांस प्रफॉर्मेंस में शामिल होने के लिए सभी काम की बैठेकें स्थगित कर देता है। इसके बाद वे लॉरा की मां अमांडा से मिलते हैं। चोटी लड़की उसे गले लगाती है और बताती है कि पापा उसके प्रदर्शन के लिए रुकेंगे। यह अमांडा के लिए चौकाने वाली खबर है लेकिन वह इसे पूरे दिल से स्विकार करती है और अपने पती को चूमती है। हलांकी, हलांकी यह सुखद क्षन बाधित हो जाता है जब दायोह को उसके काम से एक और कॉल आती है। जैसे ही वह एक पल के लिए हटता है उसके पीछे लोग अचानक घबराने और भागने लगते हैं। वह मुड़ता है तो एक भायानक दृष्य देखता है। एक आदमी जो पूरी तरह से काले कपड़ों में है, हाथ में खून से सना चाकू लिये हुए, जो लौरा और अमांडा के सामने खड़ा है। डियो उस आदमी से कुछ न करने की भीक मांगता है, लेकिन उसकी बात अंसुनी रह जाती है। फिर वह आदमी आगे बढ़कर अमांडा को छुरा मारने की कोशिश करता है। और चाकू बाजी की घटना में आदमी को एक जूरी द्वारा दोशी ठहराया गया है। दाईयो अब अपनी पिछली नौकरी छोड़ चुका है और एक राइडशियर ड्राइवर के रूप में काम करता है। चलता रहता है, कोशिश कर रहा है। दाईयो भी उन लोगों से मिलता है जिनका काम पहले का मान सिकता था जैसा कि उसने पहले किया था। और हर बार उसे एहसास होता है कि ऐसा सोच कर वह कितना मूर्ख था। एक सुबह दाईयो अपने परिवार की तस्वीर को उसकी बेटी के जन्म दिन पर निहारता है। वह एक पारकिंग स्थल में इंतजार कर रहा है जब एक जोड़ा उसकी गाड़ी के पास आता है क्योंकि उन्होंने उसे घर तक छोड़ने के लिए बुक किया है। उनके साथ उनका छोड़ा लौरा की याद दिलाने वाली बेटी या जोड़ा इंफ्लूएंसर है और अपनी यात्रा के दौरान लगतार जगड़ता रहता है। डियो रियर्व्यू मिरर से लड़की को सहानु भूती पूर्ण नजर से देखता है जबकि उसके माता पिता बहस करते रहते हैं। जल्द ही वे आखिरकार घर पहुँच जाते हैं और माता पिता सामने के दर्वाजे की ओर बढ़ते हैं जबकि उनकी बेटी कार में पीछे रहती है। डियो उनका सामान पीछे से लेकर आता है और गेट पर रखने के बाद लड़की से पूछता है कि क्या वह अंदर जाना चाहती है। और आत्म विश्वास है कि वह जो कुछ भी अगला आएगा उसका सामना कर सके। तीसरी फिल्म तब शुरू होती है जब टिंबर वोड्स अपने बंगले पर पहुँचते हैं और अपने साथी हैरी होप को बिस्तर पर अजीब तरह से व्यवहार करते हुए पाते हैं। स्वभाव के विपरीत हैरी फुसफुसा रहे हैं और पसीने में भीगे हुए हैं। वह टिंबर को बताता है कि एक करैत जो एक बेहद जहरीला छोटा सांप है बिस्तर पर रेंग गया और अब उसके पेट और चादर के बीच सो रहा है। फिर टिंबर रसोई में जाता है और एक चाकू लेता है। वह इसका उपयोग संक्रमित त्वचा को काटने और जहर को चूसने की योजना बना रहा है। हलांकि हैरी उसे इस्थानिय डॉक्टर डो गैंडर बी को बुलाने के लिए कहता है। शुकर है डॉक्टर आने के लिए सहमत हो जाता है। डॉक्टर टिम्बर से कहता है कि सीरम किसी भी तरह से सुरक्षा की गारंटी नहीं है। संक्षिप्त चर्चा के बाद वे सर्प को समवेदनहारी देने का फैसला करते हैं। फिर वे अंदर जाते हैं और हैरी के नीचे के गद्दे को क्लोरोफॉर्म से भिगो देते हैं। यह प्रक्रिया दर्दनाक है और इसमें बहुत समय लगता है। आखिरकार वे धीरे धीरे हैरी की चादर उठाना शुरू करते हैं। उम्मीद करते हुए कि साप बेहोश है। हालांकि, हालांकि उन्हें साप का कोई निश्टन नहीं मिलता है। गंदर भाई सुझाव देते हैं कि यह उसके पजामे की टांग में हो सकता है। इस पर हैरी पागल हो जाता है और अपने पैर हिंसक रूप से हिलाते हुए खड़ा हो जाता है। जब वह रुक जाता है, उन्हें एहसास होता है कि उसे साप ने नहीं काटा है और साप कहीं नजर नहीं आ रहा है। आश्चरे चकित होकर गंदर भाई हैरी से पूछते हैं कि क्या उसने वास्तव में पहली बार में सांप देखा था। यह केवल बाद वाले को और क्रोधित करता है और वह गैंडर भी पर उसे जूठा कहने का आरोप लगाता है। जब डॉक्टर जवाब नहीं देता है तो है हैरी चिलाने लगता है। उस पर भयानक नसलवादी अपशब्द कहते हैं हैरी ब्रिटिश शासित भारत में एक ब्रिटिश अधिकारी है जबकि गंदर भाई एक स्थानिय भारतिय डॉक्टर है। इसलिए वह जल्दी से बिना कुछ जवाब दिये चला जाता है। अंतिम फिल्म इस तरह खुलती है जैसे एक मध्यम आयू वर्ग का व्यक्ति जिसका नाम सिड्नी है अपने बेटे इसायाह पर चलता है। शर्मिंदा होने के बावजूद सिड्नी बताते हैं कि एक युवा व्यक्ति के लिए ऐसी गतिविधियों में सनलगन होना स्वाभाविक है पता चलता है कि जिस तस्वीर का उपियोग इसायाह आनंद लेने के लिए कर रहा था वह वास्तव में सिड्नी उसके अपने पिता की थी। जैसे जैसे समय बीटता है इसायाह का अपने पिता के प्रती आकर्शन तेजी से बढ़ता है और वह अधिक आकरामक हो जाता है। इसके बारे में कुछ नहीं करती है। वह अपने आंसू पोंचती है और ऐसे चलती रहती है जैसे कुछ हुआ ही नहीं। सालों तक सिड्नी को अपने कश्ट के बारे में लोगों को बताने से डर लगता था। लेकिन वह उस बिंदू पर पहुंच गया है जहां वह अब और दुर्व्यभार सहन नहीं कर सकता। इसके परिणाम स्वरूप वह एक किताब लिखने का फैसला करता है जिसमें वह पिछले दस वर्षों से सब कुछ जहल रहा है। सहायता एक रात जब वह अपनी किताब पर काम कर रहा होता है तो उसे अपने पीछे कदमों की आवाज लेकिन सिड्नी उसे अस्विकार कर देता है जोन फिर माहौल को हलका करने की कोशिश करती है लेकिन इसे आ समझाता है दावा करता है कि उसने यह उपहार अपने पिता के लिए विशेश रूप से खरीदा है फिर वह अपने पिता की पूंच के नीचे उसके पैर को लगता है। कई हफ़तों बाद सिड्नी अंततह अपनी किताब पूरी करता है और अपने परिवार को हमेशा के लिए छोड़ने का फैसला करता है। जाने से पहले वह पूरा हुआ पांडुलिपी अपनी पत्नी के तकीये के नीचे रखता है। दुर्भागे से जब वह पांडुलिपी की प्रती मिलने के बाद सिड्नी के कारियाले में उससे संपर्ख किया। वह नाराज है कि उसके पिता उनके रिष्टे को उजागर करने की हिम्मत करेंगे। इसे जलाने की धमकी देते हुए उसने चेतावनी दी की अगली बार परिणाम एक साधारन बातच जीद से कहीं बुरा होगा। इससे सिड्नी डर जाता है इसलिए वह तुरंत अपनी पांडुलिपी वाली फाइल हटा देता है। सभी दोस्तों और परिवार के लिए नया साल पार्टी आयोजित करने के बाद सिड्नी ने आराम करने के लिए सनान और संगीत का आनंद लिय लेकिन इस सियाह के लिए उसकी और भी योजनाए है। वह दर्वाजा तोड़कर अंदर घुसता है और बात तब में उस पर हमला करता है। मा उसकी चीखें नीचे से सुनती है लेकिन वह कुछ नहीं कर सकती। रात में सिड्नी यह निर्णय लेता है कि वह अब अपने बे पिता रिष्टे को एक तरफा मानते हैं। एक बार फिर से आक्रमन होने से डर कर सिड्नी दर्वाजे से बाहर निकलता है। लेकिन जब वह सड़क के बीच में पहुँचता है तो उसे ट्रक उसकी और आता नहीं दिखता। दुर्भाग्य से उसे टकर लगती है और वह वह पर मर जाता है। इस याह अपने पिता को अपनी आखों के सामने मरते देख डर के मारे चिल लाता है। फिर दृष्ट कुछ दिनों बाद करता है जब जौन को उन सभी समयों के बारे में सोचना पड़ता है जब उसने अपने पती को नजर अंदाज किया। उसे एहसास होत पसाया तो वह रो रहा था और जोन की आखों में नहीं देख पा रहा था। शुरुवात में इस याह ऐसा दिखाता है जैसे उसे पता नहीं है कि वह किस बारे में बात कर रही है। लेकिन जितना अधिक वह दबाव डालती है वह उतना ही अधिक उतेजित हो जाता है। जोनों के बीच जगड़ा होता है और अंत में जोन आत्मरक्षा में अपने बेटे को मार देती है।